बच्चों, आज हम तृतीय वर्ष कला के दूसरे प्रश्न पत्र का अगला चैप्टर संस्कृति, अर्थ एवं विकास के सिद्धांत का अध्ययन करेंगे। सबसे पहले हम ये समझ लें कि हम संस्कृति किसे कहते हैं। पृथ्वी के लंबे इतिहास में मानव जाति का विकास बहुत देर से हुआ, परंतु अपने अस्तित्व के थोड़े से समय में मानव ने किसी भी अन्य प्राणी की तुलना में कई गुना प्रगति की है। वह जंगलों में जन्मा, भोजन की खोज में भटकता, आदि मानव विकास की छलांगें मारता हुआ आज अंतरिक्ष तक पहुँच गया है। हॉबल के शब्दों में संस्कृति एक अनोखी मानवीय घटना है। संस्कृति के अभाव में मानव को पशु से श्रेष्ठ नहीं माना जा सकता। संस्कृति ही मानव की श्रेष्ठतम धरोहर है, जिसकी सहायता से मानव पीढ़ी दर पीढ़ी आगे बढ़ता जा रहा है, प्रगति की ओर उन्मुख होता जा रहा है। यदि मानव से उसकी संस्कृति छीन ली जाए तो कुछ शेष बचेगा, यह केवल मात्र अन्य पशुओं के समान एक प्राणी ही रहेगा। मानव और पशु में मुख्य अंतर संस्कृति का ही है। यह स्वाभाविक रूप से ये प्रश्न उठता है कि मानव संस्कृति का विकास क्यों कर पाया और पशु क्यों नहीं। इसका मुख्य कारण हम उसकी शारीरिक और मानसिक क्षमताओं के अंतर्गत खोजते हैं। मानव संस्कृति निर्माता के रूप में ये हेडिंग है जिसमें हम वो उन विशेषताओं का वर्णन करेंगे जिसके आधार पर मानव को पशु से अलग किया जा सका है और मानव ने अपनी संस्कृति का स्वयं विकास किया है। मानव में ही यह अद्भुत शक्ति एवं क्षमता मौजूद है जिसके कारण वह संस्कृति का निर्माता कहलाने का अधिकारी है। लेस्ले वाइट एक समाजशास्त्री हैं जिन्होंने मानव की उन पाँच विशेषताओं का उल्लेख किया है जिनके कारण मानव द्वारा संस्कृति का निर्माण संभव हुआ है। पहली विशेषता है सीधे खड़े हो सकने की क्षमता।
मानव ही एक ऐसा एकमात्र प्राणी है जो सीधा खड़ा हो सकता है। वह अपने दोनों पाँवों से चलने फिरने का काम भी कर सकता है और हाथों की सहायता से वह अन्य कार्य कर सकता है। जबकि अगर हम दूसरे प्राणियों की तरफ़ निगाह दौड़ाएँ तो हमें ज्ञात होगा कि वह अपने चारों अंगों से चलने एवं शरीर का भार संभालने का कार्य करते हैं। दूसरी विशेषता है स्वतंत्रता पूर्वक घुमाए जा सकने वाले हाथ। मानव के हाथों की बनावट विशेष प्रकार की है। इस कारण उन्हें वह किसी भी दिशा में आसानी से घुमा सकता है। हाथ की बनावट में अंगूठे की विशिष्ट स्थिति होने के कारण किसी भी मनुष्य सॉरी किसी भी वस्तु को पकड़ना सरल हो जाता है। अन्य प्राणियों के हाथों में उंगलियाँ और अंगूठे का यह तालमेल नहीं देखने को मिलता और यही कारण है कि मानव अपने हाथों द्वारा अनोखे निर्माण कार्य कर सका है। तीसरा बिंदु है इसमें तीक्ष्ण एवं केंद्रित की जा सकने वाली दृष्टि। मानव किसी भी वस्तु को टकटकी लगाकर लंबे समय तक देख सकता है। इसके परिणाम स्वरूप उसके द्वारा अवलोकन का कार्य संभव हो सका है। इस अवलोकन के आधार पर ही उसने ज्ञान एवं विज्ञान का विकास किया, प्राकृतिक एवं सामाजिक घटनाओं को देखा, निष्कर्ष निकाले और सिद्धांतों का निर्माण किया। अगला बिंदु है मेधावी मस्तिष्क। मनुष्य की सबसे बड़ी क्षमता उसका मेधावी मस्तिष्क है। उसका मस्तिष्क अन्य प्राणियों की तुलना में कहीं अधिक तर्कशील, विचारशील एवं क्रियाशील है। मानव अपने मेधावी मस्तिष्क के कारण ही अनेक आविष्कार कर पाया है। कुछ विद्वानों की मान्यता है कि मानव मस्तिष्क एवं पशु मस्तिष्क में केवल मात्रा का अंतर है, प्रकार का नहीं। इस प्रकार के विचार रखने वालों में किंग्सले डेविस, डार्विन एवं लिंटन आदि प्रमुख हैं। डार्विन का मत है कि मानसिक क्षमताओं में मानव और उच्च कोटि के स्तनधारी प्राणियों में कोई आधारभूत अंतर नहीं है।
अगला बिंदु है प्रतीकों के निर्माण की क्षमता। मानव द्वारा संस्कृति निर्माण को संभव बनाने में उसके द्वारा उपयोग किए जाने वाले प्रतीकों एवं भाषा का भी अमूल्य योगदान है। भाषा एवं प्रतीकों के माध्यम से वह अपने विचारों का सरलता से आदान प्रदान तथा पुरानी पीढ़ी द्वारा नई पीढ़ी को ज्ञान का हस्तांतरण भी कर सकता है। मानव ही प्रतीकों का अर्थ प्रदान करता है और इसी आधार पर उसने भाषा का विकास किया है। मानव एवं पशु जगत में एक मुख्य भेद यह भी है कि केवल मानव के पास ही भाषा है। अगला हेडिंग है हमारा इस चैप्टर का, संस्कृति का सामान्य अर्थ। जैसा कि बच्चों आप लोगों ने अभी देखा ही होगा कि हम संस्कृति के बारे में अध्ययन करते करते अभी तक उसके अर्थ की स्पष्टता तक नहीं पहुँचे हैं। संस्कृति शब्द का प्रयोग अनेक अर्थों में किया गया है। साहित्यकारों ने सामाजिक आकर्षण एवं बौद्धिक श्रेष्ठता को प्रकट करने के लिए संस्कृति शब्द का प्रयोग किया है। संस्कृति शब्द संस्कृत भाषा से लिया गया है। संस्कृत और संस्कृति दोनों ही शब्द संस्कार से बने हैं। संस्कार का अर्थ है कुछ कृत्यों की पूर्ति करना, यानी रिचुअल्स, कृत्यों की पूर्ति करना। एक हिंदू जन्म से ही अनेक प्रकार के संस्कार करता है, जिनमें उसे विभिन्न प्रकार की भूमिकाएँ निभानी पड़ती हैं। संस्कृति का अर्थ होता है कि विभिन्न संस्कारों के द्वारा सामूहिक जीवन के उद्देश्यों की प्राप्ति। यह परिमार्जन की एक प्रक्रिया है। संस्कारों को संपन्न करके ही एक मानव सामाजिक प्राणी बनता है। नेक्स्ट हेडिंग है संस्कृति का मानव शास्त्रीय अर्थ एवं परिभाषा। मानव शास्त्र में संस्कृति का अर्थ उस रूप में प्रयोग में नहीं लिया जाता जैसा कि अभी तक हमने अध्ययन किया है। मजूमदार और, और मदान लोगों के जीने के ढंग को ही संस्कृति मानते हैं। प्रारंभिक मानवशास्त्रियों में टाइलर की परिभाषा विस्तृत है। इनके अनुसार संस्कृति वह जटिल समग्रता है जिसमें ज्ञान, विश्वास, कला, आचार, कानून, प्रथा और ऐसी ही अन्य क्षमताओं एवं आदतों का समावेश है जो मनुष्य समाज का एक सदस्य होने के नाते प्राप्त करता है।
टायलर की इस परिभाषा से स्पष्ट है कि संस्कृति सामाजिक विरासत है, समाज द्वारा मानव को दिया हुआ उपहार है। अगली परिभाषा हम ले सकते हैं रेडफील्ड की, जिन्होंने संस्कृति को परिपाटीगत अर्थों का कुल योग है के रूप में किया है, जो कि प्राविधिक तथ्यों, सामाजिक संरचना और लक्षणों में निहित है। हॉबल के अनुसार संस्कृति सीखे हुए व्यवहार प्रतिमानों का कुल योग है, जो किसी समाज के सदस्यों की विशेषता है, जो कि प्राणीशास्त्रीय विरासत का परिणाम नहीं है। लिंटन संस्कृति को परिभाषित करते हुए लिखते हैं कि संस्कृति ज्ञान, धारणाएँ एवं प्राकृतिक व्यवहार के प्रतिमानों का कुल योग है, जिसके सभी भागीदार होते हैं तथा जो हस्तांतरित की जा सकती है। उपर्युक्त परिभाषाओं से स्पष्ट होता है कि संस्कृति की कोई भी एक सर्वमान्य परिभाषा नहीं है। संस्कृति शब्द इतना जटिल एवं विस्तृत है कि उसकी एक सर्वमान्य परिभाषा देना कठिन कार्य है। वास्तव में एक समाज विशेष के संपूर्ण व्यवहार प्रतिमानों अथवा समग्र जीवन विधि को ही संस्कृति के नाम से पुकारा जा सकता है। संस्कृति के अंतर्गत विचार तथा व्यवहार के सभी प्रकार आ जाते हैं। यहाँ पे संस्कृति का अर्थ और परिभाषा स्पष्ट होते हैं। अगले वीडियो में हम संस्कृति की प्रकृति अर्थात उसकी विशेषताओं का अध्ययन करेंगे। धन्यवाद।